क्या क्रिस्पी मटन है। एक पीस निकालूंगा, ये ये वाला, ये तो चाहिए भाई नली।
तो भाई लोग, Garbyang क्रॉस करने के बाद अब हम पहुंचने वाले हैं गुंजी। गुंजी की दूरी यहाँ से ज़्यादा नहीं है, यही कोई डेढ़ दो किलोमीटर होगा, क्योंकि हम चार किलोमीटर का डिस्टेंस ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। तो Garbyang से गुंजी की दूरी है करीब छः किलोमीटर। तो गुंजी पहुंचने के बाद सबसे पहला काम हमारा होगा, और अभिषेक भाई और अनीश भाई का भी यही है कि हमें आज करना है camping. तो सबसे पहले हमें camping स्पॉट ढूंढना पड़ेगा, क्योंकि गुंजी ऐसा नहीं है कि कहीं भी आप camping कर सकते हैं, क्योंकि वह आर्मी वालों का इलाका है। तो वहाँ पर कई बार ऐसा होता है कि वो लोग मना कर देते हैं, तो अकॉर्डिंगली उन्हें कन्विंस करना होगा और हमें वहाँ पर करना है camping. तो बस हम पहुँचने वाले हैं गुंजी अभी, बस हार्डली यहाँ से करीब पाँच सौ मीटर है। तो भाई लोग फाइनली फाइनली हम पहुंच चुके हैं गुंजी। ये हमारे अनीश भाई है, अभिषेक भाई, और हमें ढूंढना है सबसे पहले camping स्पॉट। तो अनीश भाई चले camping स्पॉट ढूंढते हैं। वैसे देखने से लग रहा है कि कहीं भी camping कर सकते हैं, लेकिन कहीं भी camping नहीं कर सकते हैं। हमें camping स्पॉट ढूंढना ही पड़ेगा, हमें यहाँ camping स्पॉट के लिए परमिशन लेना ही पड़ेगा, अदरवाइज़ कहीं भी हम camping नहीं कर सकते हैं। यहाँ आसपास बी आर ओ के कैंप्स है, यहाँ पर ग्रेफ के कैंप्स है, आर्मी वालों का कैंप्स है, I T B P का कैंप भी है यहाँ पे। तो आ, ये ऐसा नहीं कि कहीं भी कर सकते हैं। एनीवे चलिए आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले हम ढूंढते हैं अपना camping स्पॉट। और आगे सामने दिख रहा है एक छोटा सा ग्राउंड, उसमें हम कर सकते हैं, देखते हैं।
Good, good evening. It is around five o'clock and we are at Gunji. So we have got a very beautiful place and uh, we are going to set up our tent here. So हमारा टेंट ये है अभी, और ये अपने काम में लगे हुए हैं हमारे अभी ब्रो, और ये भाई साहब भी अपने।
तो फ्रेंड्स काफ़ी थकावट हो गई है और बट थकावट होने के बावजूद भी कुछ खास बनाने का मन कर रहा है, तो आज कुछ खास ही बनाने वाले हैं, बहुत ही बढ़िया आइटम बनाने वाले हैं। सबसे पहले मैं आपको आइटम दिखाता हूँ कि आइटम हमारे पास क्या क्या है। तो हमारे पास ये है लहसुन, साबुत मिर्ची है, नमक है और ये है मटन। तो ये बस हमारे पास आइटम है, प्लस हमारे पास ये चूल्हा है और ये कुछ बर्तन है जिसमें मैं बनाऊंगा, और ये हमारा सारा लगेज है, स्लीपिंग बैग, टेल बैग। तो आज के रेसिपी में मैं बनाने वाला हूँ मटन, क्योंकि मसाले हमारे पास लिमिटेड है तो कुछ खास मैं बनाऊंगा नहीं, पर जो भी बनाऊंगा बहुत ही मज़ेदार होने वाला है। तो सबसे पहले मैं बनाऊंगा सूप, आ, सूप या फिर चाय बनाऊंगा, ब्लैक टी पीऊंगा और उसके बाद स्टार्ट हो जाएंगे मटन बनाने का काम हम शुरू कर देंगे। तो चलिए सबसे पहले फटाफट हम बनाते हैं अपना चाय। तो मैंने तेल डाल दिया है, सरसों तेल करीब दो सौ एम एल, क्योंकि मटन हमारे पास मटन की क्वांटिटी ज़्यादा है, आप देख सकते हैं मटन की क्वांटिटी। तो अभी तेल गर्म होगा, उसके बाद में मटन बनाना हम शुरू करेंगे। तब तक हम लेते हैं चाय का आनंद। तो अब तेल गर्म हो गया है, अब मैं इसमें डालूंगा मटन।
तो चलिए, मटन को बनाने में कम से कम एक घंटा तो लगेगा। और ये चूल्हा बहुत ही लाजवाब है, इस पर मैं पहले भी बनाया हूँ और आपको आपके साथ मैंने शेयर भी किया हुआ है। अभी मैं दिखाता हूँ आपको चूल्हा। ओहो, what a flame, वाह। तो इस मटन में हमें डालना है सिर्फ ये लहसुन, सिर्फ लहसुन हमें डालना है। और मैं डालूँगा सूखी लाल मिर्च साबुत, और फिर मैं डालूँगा इसमें नमक। लेकिन टेस्ट होने वाला है लाजवाब। तो अब मैं इसमें डालूँगा साबुत मिर्ची। तो मैंने पच्चीस तीस मैंने ले लिया था, बट उतना मैं डालूँगा नहीं। तीस मिर्ची में से मैंने इतने मिर्ची मैंने बचा लिए है, क्योंकि ज़्यादा मिर्ची डालना सही नहीं है। तो चलिए एक लास्ट में डाल देता हूँ मिर्ची इसमें। अब इसको मैं ज़रा स्टर करता हूँ ताकि मटन और मिर्ची दोनों का फ्यूजन हो जाए, अमालगमेशन हो जाए। तब तक मैं पीता हूँ चाय। तो ये मैंने डाल दिया है नमक और लहसुन भी मैंने डाल दिया है। अब इसको मैं ज़रा स्टर करके मैं छोड़ दूंगा थोड़ी देर, ताकि मटन पूरी तरह से भुन जाए। अब आप देख सकते हैं मटन कलर छोड़ना शुरू कर दिया है। हालांकि जो मटन के अंदर जो पानी होता है वो पानी भी छोड़ना शुरू कर दिया है। इस सबसे पहले इस पानी को हमें सुखाना है, फिर इस मटन को हम भूनेंगे। तो हमारे जो अभिषेक भाई है वो मटन नहीं खाते हैं, यानी नॉन वेज वो खाते ही नहीं है। तो इस वजह से मैं अकेला बना रहा हूँ और वो अपने अलग टेंट में पता नहीं कुछ वेज का आइटम बना रहे हैं, शायद पनीर बना रहे हैं। तो इससे पहले उन्होंने कभी बनाया नहीं था और इससे पहले भी मैं राइड पे गया था तो मैं ही उनके लिए बनाता था। उनको आदत नहीं बनाने के लिए, बट इस बार उन्होंने ट्राई किया, उन्होंने सोचा कि नहीं मैं तो ट्राई करूँगा यार। तो मैं कि बहुत अच्छी बात है, आप ट्राई कीजिए। और वो अपना बना रहे हैं, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। लेकिन मेरा जो आइटम है ये देखिए, बनने को तैयार नहीं बोलूँगा मैं, बट अभी पंद्रह मिनट हुए हैं और बहुत अच्छा कलर देना शुरू कर दिया है। यहाँ एक बहुत अच्छी बात यह है कि लाइटिंग की व्यवस्था हो गई है। मेरे पास एक छोटा सा रिंग लाइट था, तो उस ring light battery operated operated था, तो वो मैंने इत्तेफाक से मैंने रख लिया था और आज काम दे रहा है। हालांकि मेरे पास ये लाइट भी है, ये आप देख सकते हैं, बट ये उतना कारगर नहीं है। ये हाथ में भी मैं ले रखा हूँ, जिसकी मदद से मैं अभी ब्लॉग कर रहा हूँ।
बट जो वो लाइट है ना, रिंग लाइट, लाजवाब, काबिल तारीफ़ है, बहुत ही बढ़िया है। और मैंने अपना सामान भी अभी तक अनपैक नहीं किया है। देखिए सारा सामान मेरा ऐसे ही पड़ा हुआ है, तो सिर्फ मैंने अपना मैट्रेस बिछा लिया है। और खाना वाना खाने के बाद फिर मैं अनपैक करूँगा और फिर सोने की व्यवस्था करूँगा, क्योंकि भाई सोना तो है ही। फ़िलहाल तो अभी मटन बनेगा, मटन के साथ मैं क्या खाऊंगा, रोटी बनाऊंगा, चावल बनाऊंगा, या फिर मेरे पास चिरवा है, तो हो सकता है मैं चिरवा के साथ ही मटन खाऊँ आज। अब हमारा मटन कलर देना शुरू कर दिया है। वाह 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 वाह, लाजवाब, बहुत बढ़िया। तो भाई भूख तो बड़ी ज़ोरों की लगी है और मटन भी अपना कलर देना शुरू कर दिया, यानी बनने के कगार पे है। मैं समझता हूँ पाँच से दस मिनट में तैयार हो जाएगा, बिल्कुल भुना हुआ मटन। साथ में हम खाएंगे चिरवा, क्योंकि रोटी बनाने में वक्त लगेगा, टाइम काफ़ी हो चुका है, तो रोटी अभी हम बना नहीं पाएंगे, चावल बनाने का मज़ा ही नहीं है। तो अभी हम चिरवा, मिर्ची, प्याज प्लस मटन खाते हैं। जैसे बनकर तैयार हो जाएगा आप लोग से के सामने हम फिर हाजिर होते हैं। अब जो है मटन बिल्कुल तैयार होने वाली है, बस एक मिनट। और आप देख सकते हैं क्या कलर आया है, वेरी गुड, वाह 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 वाह। ओ हो हो हो, ये देखिए नली, अच्छा पीसेस है ना भाई साहब, इतने क्रिस्पी बन रहे हैं ना, ओहो। तो मटन बनने को तैयार है अभी, तैयार मतलब करीब करीब तैयार है, अभी खाएंगे। ये है यार, ये चिरवा देखिए <laughs> ये देखिए चिरवा है भाई साहब, हरी मिर्च है, प्याज काटूंगा अभी। सब खाते हैं मटन के साथ, फिर सोएंगे। इतना गंद गंदा फैला है, इसको खोलना और इसको बंद करना बहुत ही बड़ा काम है। अब देखता हूँ कितना पका है। हाँ, अल्टीमेट अच्छा पका है, लेकिन फिर भी एक मिनट और पकाऊंगा मैं। <coughs> आहा, मज़ा आ गया। एक पीस खाया हूँ मैं, अभी निकालूंगा मैं मटन अपने लिए। आहा, क्या क्रिस्पी मटन है। एक पीस निकालूंगा, ये ये वाला, ये तो चाहिए भाई नली।
ये चिरवा चूरा, चूरा खाते हैं, चूरा चूरा ये है भाई साहब। आ हा हा। तो भाई साहब शुरू करते हैं अभी। ये है, आ हा हा हा, हम्म, मस्त, मज़ा आ गया, मज़ा आ गया। हम्म।
तो अभी काफ़ी ठंड है और हमारे पीछे देख रहे हैं यहाँ पर पहाड़ के ऊपर बादल छाए हुए हैं। थोड़ी देर पहले बादल नहीं थी। तो चारों तरफ मैं आपको चारों तरफ का नज़ारा दिखा रहा हूँ। ब्रदर, आधे घंटे पहले की बात मैं बता रहा हूँ, जब पहाड़ के चारों तरफ पहाड़ के ऊपर बर्फ ही बर्फ से बहुत ही खूबसूरत नज़ारा था, तब हमारे अनीस भाई सोए हुए थे। अभी अनीस भाई जो है दादा,
Good morning guys.
Kolkata का दादा अभी सोकर उठे हैं। Good morning.
Good morning, good morning.
<laughs> और हमारे जो चौधरी साहब हैं अभिषेक भाई, ये तो वो भैया ये तो घोड़े की तरह पाँच बजे से टपक रहे हैं बिल्कुल।
<laughs>
<laughs> तो <clears throat> अभी बस फटाफट ये जो बर्तन है
बर्तन को साफ करना है, अपने सामान को कहीं पर डंप करना है और यहाँ से निकलना है हमें ओम पर्वत के लिए। ओम पर्वत से आज हम वापस आ जाएंगे, फिर देखते हैं कहीं या तो camping करेंगे या होम स्टे करेंगे, व्हाटएवर, आपको अपडेट करते रहेंगे। और कल हमें निकलना है यहाँ से कहाँ, Adi Kailash.
Adi Kailash.
That's going to be the most adventurous of our trip, so stay tuned. और मैं अपना ब्लॉग यहाँ ख़त्म नहीं कर रहा हूँ बॉस, आगे काफ़ी कुछ अभी मुझे करना है, काफ़ी कुछ कवर करना है।
ये ब्लॉग का स्टार्ट है, ब्लॉग का स्टार्ट है।
हाँ? स्टार्ट है।
<laughs>
वो दादा निकलेंगे, दादा से बर्तन साफ करवाना है, नहीं दादा से पानी डलवाना है। और इनको बोलना है कि आप ब्लॉग बनाओ और मैं बर्तन साफ करूंगा। अरे यार क्या करें, बर्तन साफ करने की आदत है ना मुझे, घर पे भी करता हूँ मैं, तो यहाँ पर भी करना पड़ेगा। तो चलिए अभी फ़िलहाल बर्तन साफ करने का जुगाड़ बिठाते हैं। और हमारे जो भाई लोग का जो बाइक है, ओह अभी तो आदि कैलाश भी नहीं गए। ये देखिए एडवेंचर थ्री नाइन्टी का क्या बुरा हाल हो गया यार। और रॉयल एनफील्ड थंडरबर्ड का भी उतना ही बुरा हाल है। और भाई ये जो डोमिनार है इनका तो नहीं, इनका भी उतना ही बुरा हाल है यार, इनका बहुत ज़्यादा बुरा हाल नहीं है।